Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आप सभी का Nayanshri Classes में स्वागत है। आप सभी लोग उत्तर प्रदेश सामान्य अध्ययन यहाँ पर पढ़ रहे हैं। मैं आप सभी के लिए उत्तर प्रदेश सामान्य अध्ययन के 1500 प्रश्नों की सीरीज़ लाई हूँ। तो ये सीरीज़ जो है आपकी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण सीरीज़ की। आज का आपका पहला प्रश्न है कि लंदन की टेम्स नदी की तरह गोमती नदी का चैनलाइजेशन व सौंदर्यीकरण कहाँ पर किया जा रहा है। आपको बताना है कि जो लंदन की टेम्स नदी की तरह आपका यूपी में जो गोमती नदी है उसका चैनलाइजेशन किया जा रहा है, तो कहाँ किया जा रहा है। ऑप्शन है आपके दिल्ली में, मथुरा में, लखनऊ में या फिर वाराणसी में। सबसे पहले तो आप क्वेश्चन का मतलब समझ लीजिए क्या है कि जैसे लंदन की एक नदी है टेम्स नदी, ऐसे ही यूपी की एक नदी है गोमती नदी। लंदन की टेम्स नदी की तरह ही आपकी यूपी की गोमती नदी का चैनलाइजेशन और सौंदर्यीकरण हो रहा है, तो वो कहाँ पर हो रहा है। तो आपको बता दें कि चैनलाइजेशन और सौंदर्यीकरण का बेसिक जो उद्देश्य होता है वो यही होता है कि पर्यटन जैसी चीज़ों को बढ़ावा मिले और सरकार के आय के स्रोत बढ़े। ठीक, एक चीज़ और आपको बता दें टेम्स नदी के बारे में कि आपका जो लंदन है, आपका जो लंदन ये आपकी टेम्स नदी के तट पर ही स्थित है। आपको याद रखना है टेम्स नदी के तट पर है। वहीं जो गोमती नदी है वो आपकी गंगा नदी की सहायक नदी है, गंगा की सहायक नदी, और ये यूपी में बहने वाली एक प्रमुख नदियों में से एक है। साथ ही साथ ये आपकी जो नदी है इसका स्रोत क्या है, गोमत ताल है। गोमती नदी का स्रोत है गोमत ताल, उद्गम स्रोत जो है गोमत ताल है। गोमत ताल कहाँ, पीलीभीत। ये आपकी बेसिकली पीलीभीत से ही होकर बहती है। ठीक है, याद रखना है आपको, पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट से होकर बहती है। यूपी का एक डिस्ट्रिक्ट है पीलीभीत। ठीक, तो आई होप यहाँ पर आप समझ गए होंगे गोमती नदी के बारे में और टेम्स नदी के बारे में। तो आपका जो गोमती नदी है उसका चैनलाइजेशन और सौंदर्यीकरण फिलहाल में आपका लखनऊ में हो रहा है। ऑप्शन तीन आपका एकदम करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन भी आपका चैनलाइजेशन ही से ही संबंधित है कि जो वरुणा नदी है आपकी उसका चैनलाइजेशन और तटीय विकास किया जा रहा है, तो कहाँ पर किया जा रहा है, लखनऊ में, वाराणसी में, दिल्ली में या फिर आगरा में। पहले तो आप वरुणा नदी के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। ये जो वरुणा नदी है ये आपकी वाराणसी से होकर बहती है। कहाँ से, वाराणसी से होकर बहती है। साथ ही साथ आपका वरुणा नदी जो है गंगा की एक सहायक नदी है। किसकी, गंगा की। ठीक, तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि वरुणा का अब जो चैनलाइजेशन है वो कहाँ किया जाएगा। अब वाराणसी से होकर बहती है तो वाराणसी में ही इसका चैनलाइजेशन और विकास किया जाएगा। ऑप्शन दो आपका एकदम करेक्ट होगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला आपका क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से जिले गंगा के तट पर स्थित हैं, बिजनौर, वाराणसी, हस्तिनापुर या फिर उपरोक्त सभी। तो आपको बता दें कि गंगा के तट पर आपका बिजनौर भी स्थित है और वाराणसी भी स्थित है और वहीं हस्तिनापुर भी स्थित है, इसीलिए ऑप्शन चार आपका एकदम सही होगा। ठीक है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यमुना के तट से संबंधित है कि यमुना के तट पर स्थित नगर है।
ऑप्शन हैं आपके मथुरा, वृंदावन, आगरा या फिर उपरोक्त सभी। तो आपके यमुना के तट पर आपका मथुरा भी स्थित है, आपका वृंदावन भी स्थित है और आपके आगरा भी स्थित है, इसीलिए आपके ऑप्शन चार वाला सही होगा कि उपरोक्त सभी आपकी यमुना के तट पर स्थित नगर माने जाते हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा है कि जो प्रदेश में है गंगा नदी का प्रवेश कहाँ से होता है, मतलब आपकी जो गंगा नदी है वो यूपी में कहाँ से प्रवेश करती है। ऑप्शन है आपके बिजनौर, सहारनपुर, सोनभद्र या फिर बलिया। तो आपको बता दें कि जो गंगा नदी है उसकी बेसिकली लंबाई कितनी है यूपी में, यूपी में पूछ रही हूँ मैं, यूपी में है आपकी एक हज़ार चार सौ पचास किलोमीटर। ठीक, याद रखना है ये आपकी लंबाई है आपकी गंगा नदी की यूपी में। तो गंगा नदी आपकी जो सबसे पहले प्रवेश करती है तो वो बिजनौर से प्रवेश करती है यूपी में। ठीक, बिजनौर से प्रवेश करती है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखना है इसको। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि उत्तर प्रदेश में गंगा नदी का निकास है बिजनौर, बलिया, कन्नौज या फिर बदायूं। अब आपको बताना है कि जो गंगा नदी है उसका निकास क्या है, मतलब जो लास्ट पॉइंट है आपका गंगा नदी का उत्तर प्रदेश में वो कौन सा है, मतलब लास्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, ये आपको ये बताना है। ठीक, तो आपका जो लास्ट डिस्ट्रिक्ट है वो है आपका बलिया। ठीक, कहाँ? बलिया। तो आपकी जो गंगा नदी है उसके बारे में आपको पता होगा कि आपका जो बदायूं है वो गंगा नदी के तट पर स्थित सबसे लंबा आपका जिला है। ठीक है, मतलब सर्वाधिक तट आपका गंगा नदी का बदायूं में है। ठीक, सर्वाधिक तट वाला, सर्वाधिक तट वाला जिला यूपी में सर्वाधिक गंगा नदी के तट वाला जिला आपका बदायूं है। ठीक है, याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं आपके बिजनौर से आपकी गंगा नदी प्रवेश करती है। ठीक है, याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि यमुना नदी का समापन होता है, ऑप्शन है आपके मथुरा में, लखनऊ में, प्रयागराज में या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले तो ये आपको जान लेना चाहिए कि यमुना नदी जो है प्रवेश कहाँ से करती है यूपी में। तो आपकी यमुना नदी यूपी में सहारनपुर, आपने सहारनपुर का नाम सुना होगा, सहारनपुर से प्रवेश करती है। सहारनपुर के बारे में आप सभी को पता होगा, जब आप यूपी का मैप देखेंगे तो आपको यहाँ पर सबसे टॉप पर यहाँ पर सहारनपुर दिख जाएगा। ठीक, आपका सहारनपुर जो है यूपी का सबसे उत्तरी जिला है, सबसे उत्तरी जिला है। ठीक, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? आपका सहारनपुर है। सहारनपुर बेसिकली आपका हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड से सीमा साझा करता है। किससे? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और आपकी हरियाणा से सीमा साझा करता है, याद रखना है। आपका सबसे उत्तरी जिला तो आपका सहारनपुर है, सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? सोनभद्र है। सबसे पूर्वी जिला बलिया, सबसे पश्चिमी जिला आपका शामली। मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ, मैंने वैसे तो आपको ये सब पढ़ाया है, लेकिन मेरे रिपीट करने का उद्देश्य ये है कि आपको ये चीज़ें याद बनी रहें, आपको एग्जाम में दिक्कत ना हो। सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर, सबसे पश्चिमी जिला सोनभद्र, सबसे पूर्वी जिला बलिया और सबसे पश्चिमी जिला आपका शामली है। आई होप यहाँ पर आप समझ गए होंगे। ठीक, तो आपकी जो यमुना नदी है उसका समापन आपका कहाँ पर होता है? वो होता है आपका प्रयागराज में। ठीक, प्रयागराज में आपकी यमुना नदी का समापन हो जाता है, यहाँ पर आके वो यम, आपकी गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत अच्छा है कि मध्य प्रदेश से आने वाली जो नदी है बेतवा नदी, वो राज्य में प्रवेश करती है बांदा से, हमीरपुर से, ललितपुर से या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि जो बेतवा नदी है, जिसको वित्रवती भी कहते हैं, वित्रवती, इसको पहले वित्रवती कहा जाता था, वित्रवती। जो वित्र बेतवा नदी है, सॉरी अब तो वित्रवती नहीं कह सकते, पुरानी, पुराना नेम है इसका। तो बेतवा नदी यूपी में आपकी कहाँ पर प्रवेश करती है? आप सभी को पता है कि जो बेतवा नदी है वो आपकी यूपी और एमपी के बीच सीमा बनाती है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये बात कि जो आपकी बेतवा नदी है वो यूपी और एमपी की मध्य सीमा बनाती है। साथ ही साथ जो बेतवा नदी है वो आपकी मध्य प्रदेश से निकलती है। तो मध्य प्रदेश से निकलकर आपके यूपी में किस ज़िले से प्रवेश करती है यूपी के अंदर? तो यूपी के अंदर आपकी ललितपुर ज़िले से आपकी प्रवेश करती है। कहाँ से? ललितपुर ज़िले से। आप समझ गए होंगे क्वेश्चन का मतलब। क्वेश्चन का मतलब ये था कि जब आपकी बेतवा नदी है वो मध्य प्रदेश से होकर बहती है, फिर वो यूपी में जब प्रवेश करती है तो किस ज़िले से प्रवेश करती है? तो ललितपुर ज़िले से आपकी यूपी में प्रवेश कर जाती है आपकी बेतवा नदी। आई होप यहाँ पर आपको समझ में आ गई होंगी काफ़ी सारी चीज़ें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। वो नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न आपका कभी भी परीक्षा में पूछ लिया जाता है, ठीक। प्रश्न है आपका कि केन बेतवा नदी को लिंक कर जल के समुचित उपयोग वितरण हेतु उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश के बीच समझौता हुआ पंद्रह अगस्त 2002, पंद्रह अगस्त 2005, पंद्रह अगस्त 2015, पंद्रह अगस्त 2021। आपको बताना है कि जो केन बेतवा लिंक परियोजना हाल ही में चल रही है, अभी भी चर्चाओं में है, तो बेसिकली ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की है। ये आपको इम्पोर्टेंट है कि केन और बेतवा नदी परियोजना किन दो आपकी राज्यों की है, तो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश राज्यों की है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जो समझौता है, जो ये समझौता ये कब हुआ? केन बेतवा नदी के लिंक करने का जो समझौता है वो कब हुआ बताना है यहाँ पर आपको। तो ये आपका समझौता 15 अगस्त 2015 को हुआ था। कब हुआ था? 15 अगस्त 2015 को समझौता हुआ था। और फिलहाल में आपकी जो केन बेतवा नदी है इनकी परियोजना पर काम चल रहा है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला आपका क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो गोविंद बल्लभ पंत कृत्रिम झील है, कृत्रिम है ये कृत्रिम, ठीक, यानी कि आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल का मतलब है मानव निर्मित, ठीक। उत्तर प्रदेश में किस जिले में है? ऑप्शन है आपके कौशाम्बी, वाराणसी, सुल्तानपुर या फिर सोनभद्र। तो आपकी जो गोविंद बल्लभ पंत झील है वो आपकी कहाँ पर है? वो आपकी सोनभद्र में है, सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में है। सोनभद्र आपका यूपी का सबसे दक्षिणी जिला है। कौन सा? सबसे दक्षिणी जिला, ठीक। अभी अभी मैंने आपको बताया था, लेकिन फिर से आप पढ़ लीजिए, दक्षिणी जिला, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला आपका क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा साधन है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि यूपी में जो है सबसे बड़ा सिंचाई का साधन क्या है? नदियाँ, नहरें, नलकूप, इनमें से कोई नहीं, ठीक। तो यूपी में सिंचाई का सबसे बड़ा जो साधन है वो नलकूप है, इसीलिए आपका ऑप्शन तीन एकदम करेक्ट होगा। आपने नलकूप देखे होंगे, नलकूप शायद आपको समझ नहीं आ रहे होंगे, लेकिन नलकूप का मैं एक और नाम बताऊंगी तो आप समझ जाएंगे। नलकूप को कहते हैं ट्यूबवेल। अब आप समझ गए होंगे ट्यूबवेल, ठीक।
ट्यूबवेल, ट्यूबवेल, ठीक, आपके नलकूपों को ट्यूबवेल कहा जाता है। बेसिकली ट्यूबवेल होते क्या है कि इसमें एक ज़मीन के अंदर एक पाइप डाला जाता है, पहले बोरिंग की जाती है, उसके बाद एक पाइप डाला जाता है आपका इस तरीके से, ठीक, इस तरीके से पाइप बहुत अंदर तक जाता है जहाँ तक पानी को छू ना ले, ठीक। उसके बाद आपके यहाँ पर मोटर लगाई जाती है, एक मशीन लगाई जाती है, ठीक, तो वो पंप लगाकर इस पानी को फिर निकाला जाता है, ठीक, ज़मीन के अंदर से इस पानी को निकाला जाता है और खेतों में फिर यहाँ से पाइप लगा के, जो प्लास्टिक के पाइप होते हैं ब्लैक कलर वाले, तो वो <laughs> उन सब पाइपों से फिर आपके खेतों में पानी दिया जाता है, ठीक। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि यूपी में सिंचाई का सबसे बड़ा जो साधन है वो आपके नलकूप हैं, ठीक है। जैसे मेरे बुंदेलखंड साइड तो बेसिकली नलकूप से ही सिंचाई होती है, तो वहाँ पर क्योंकि कोई ऐसी नदी वगैरह है नहीं है बेसिकली और ना ही कोई डैम है आसपास, तो वहाँ पर जो है नलकूप ही मेन है। इवन आपके पूरे यूपी में सिंचाई का सबसे बड़ा साधन आपके नलकूप ही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला आपका क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक नहरें किस जिले में? आपसे नहरों के बारे में पूछा जा रहा है कि सर्वाधिक नहरें आपके यूपी के किस जिले में हैं। ऑप्शन है आपके आगरा, रायबरेली, सोनभद्र या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यूपी में सबसे ज़्यादा जो नहरें हैं वो आपकी रायबरेली डिस्ट्रिक्ट में है, इसीलिए आपका ऑप्शन दो एकदम करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आपसे राष्ट्रीय जलमार्ग के बारे में है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, किया जा रहा है, सॉरी जाता है नहीं, जा रहा है। ऑप्शन है आपकी गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र या फिर नर्मदा। तो जो आपकी गंगा नदी है, गंगा नदी, इसको राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है, ठीक है। आई होप यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि आपकी जो गंगा नदी है उसको रा, राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है, ठीक है। आपका जो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक है वो आपकी कहाँ पर है? यूपी में ही है, ठीक। कहाँ पर है? यूपी में ही है, याद रखना है, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला आपका क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है। ऑप्शन है आपके घाघरा नहर, केन नहर, निचली गंगा नहर या फिर शारदा नहर। तो यूपी की जो सबसे लंबी नहर है वो आपकी शारदा नहर है। कौन सी है? शारदा नहर है, याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? पेयजल परियोजना के बारे में पूछा जा रहा है। ऑप्शन है आपके शारदा सहायक नहर परियोजना, ज्ञानपुर पंप नहर परियोजना, गोकुल बैराज परियोजना या फिर पथरई बांध परियोजना। तो जो आपकी पेयजल परियोजना है वो आपकी गोकुल बैराज परियोजना है। कौन सी है? गोकुल बैराज परियोजना आपकी यूपी की एक पेयजल परियोजना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये प्रश्न एक बार परीक्षा में आ भी चुका है, वैसे तो मोस्टली प्रश्न जो आपके हैं परीक्षा में आ चुके हैं, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला आपका क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार द्वारा किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया? तो ऑप्शन है आपके गंगा को, यमुना को, गोदावरी को या नर्मदा को। तो केंद्र सरकार द्वारा आपकी जो गंगा नदी है, गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया। कब किया गया? आप सभी को पता है कि कब किया गया, हम आपको बता चुके हैं, चार नवंबर 2008 को। चार नवंबर, ठीक, चार नवंबर 2008 को आपकी इस नदी को, जो गंगा नदी है, इसको राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया। तो आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। यदि किसी चीज़ में आपको डाउट रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट में अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि like, share and subscribe my YouTube channel and thank you so much मेरी वीडियोज़ देखने के लिए।